बिल्डिंग के बाहर का कलर कॉंट्रस देके लग रहे है कि गर्मी बहुत है लेकिन जहां मैं रहता हूँ यहां पर ग्रीनरी बहुत है इसलिए गर्मी का उतना एसास नहीं होता बन्नों और ये मेरी कार दौनो प्रॉपर पार्किंग में लगे हुए कार दोस्तों मैंने बहुत टाइम से यूज ही नहीं किये और कल मैकानिक को दिया था तो जो भी सर्विस थी वो तो गर्दी लेकिन इसमें पैट्रोल नहीं बढ़ाया है गाड़ी दोस्तों यह मैंने ले ली थी बहुत पहले 2011 में पैट्रोल आप देख सकते हैं मीटर के अंदर बिलकुल भी नहीं है जीरो पॉइंट मैंना पॉइंट ही नहीं माइनस पॉइंट बोल सकते हैं और यलो लाइट ब्लिंक कर रही है अब मेरे लिए टेंशन ही है कि मैं पैट्रोल पम तक पहुँच भी पाऊंगा कि नहीं पहुच पाऊंगा जब आपकी कार में पैट्रोल ना हो और इतनी हैवी वीकल मतलब इसको आप धका भी नहीं मार सकते हो और इस टाइम पे अगर वेट करना पड़ा है जैसे अभी मैं कर रहा हूँ तो एक-एक मिनट बहुत भारी पड़ता है इनफेक्ट एक-एक सेकिंड बहुत भारी पड़ता है जैकिन वाच्पेन एकदम मुश्तेद है फटा-फटा आ गया है और यह बहुत ही खुपसूरत सा पार्क है मेरे घर के एक-दम सामने पतला मैं सर्कल के उपर ही मेरी बिल्डिंग है अब आप देख सकते हैं कि इसका मीटर धीरे-धीरे बढ़ रहा है पेट्रोल तो एक बहुत जो डर वली बात ही मेरे दिमाग में वो निकल गई है अब जितना ज़्यादा पेट्रोल भरा है तो उतना ज़्यादा बिल आना भी सौबावेक है अब ज़रूरत है इसके अंदर चारो पईयों के अंदर एर प्रेशर चेक करने की अच्छा एक चीज़ उसनों और है गाड़ी में जब पेट्रोल ओटो कट हुआ तो मैंने उसको उसके बाद में ज़्यादा फिल नहीं किया रीजन कि अब गर्मी आया तो टैंक पूरा नहीं भरना चाहिए थोड़ी उसमें एर के लिए स्पेस होना ही चाहिए वैसे ही सेम टायर्स के साथ में भी है इस चैनल के होस्ट और आप सब के दोस्त फकीरा का सालियोट सो भी व्यूवर्स भी सब्स्राइबर्स को और अभी अपने आइडिया लगा लिया है कि मैं हूँ गाड़ी के अंदर और मैं गाड़ी के अंदर क्यों हूँ वो बाद एकदम सही है कि मैं यह जो रोड ट्रिप करने वाला हूँ ये summer rotary रोटरी प्रहेंगा ही और summer rotary में जो मैं कर रहा हूँ दोस्तों वो मैं कर रहा हूँ अपनी इस गाड़ी के अंदर और यह गाड़ी मुझे पता है जो भी मेरे old subscribers उनको पता है कि मेरे पास car कौनसी है दोस्तों मेरे पास car जो है वो Honda Civic है जो मैंने 2011 में ले थी मतलब इसको लेके मुझे time हो गया है और मुझे यह गाड़ी बहुत पसंद है मुझे actually Honda के brands बहुत पसंद है Honda को मैं promote नहीं कह रहा हूँ लेकिना फिर भी मैं यह बात बुलता हूँ कि मैंने इस product को use किया हूँ है इसके products को तो मुझे पता है कि Honda की cars बहुत अच्छी होती है यह जो वीडियो बना रहा हूँ अपना जो मेरा छोटू है DJI Osmo Pocket उससे बना रहा हूँ उसके जो gimbal है इसको भी मैं साथ सा देख रहा हूँ कि यह मूव करता है कि नहीं करता है और दोस्तों यह मूव कर रहा है बहुत अच्छी डिवाइस है feel करने को मिलने वाली है मैं सुस करने को मिलने वाली है कियोंकि मैं पूरी के पुरी जो भी गईरम स्टेट्स हैं वहीं पर जाने वाला हूँ उसमें से सबसे पहले जो रहेगा वो है गुजरात और राजस्तान राजस्तान के बाद आगी की चीज़ जा दोस्तों मैं थोड़ा आगे बताऊंगा आपको लेकिन जिस शहर के अंदर में जाओंगा उसके बारे में आपको थोड़ा प्रेडिट करना पड़ेगा कि मैं कहा जाओंगा मैं आपको थोड़ा सा क्लू देता हूँ थोड़ा सा उप्षन देता हूँ बदरीनाथ की दुलनिया में आलिया भड जहां पे रहती है और बहुत जे तरीके से उस शहर को पिच्रेस किया गया है तो बस मैं वहीं आ रहा हूँ उसी शहर के अंदर आप मुझे कमेंट बॉक्स पर बता सकते हैं कि वो कौन सा शहर है जिसके अंदर मैं सबसे पहले जाओंगा और वहाँ पर कुछ दिन में रुकूंगा तो पूरे राइड को एंजॉई करने के लिए जोनों अभी तक नहीं किया है सबस्क्राइब कर सकते हैं फकीरा राइडर्स सैटरडे मॉर्निंग परसों सुबह से दोस्तों ये राइड शुरू होगा और जो भी चीज़े होंगी कॉल आया कॉल किय को esse कै केट का डिपर्टमेंट का कॉल था मतलब केट कर डिपर्टमेंट का नहीं उन्हें क्रेडिट कर सैटरार था दोस्तों एक चीज़ में आपको और गोराइड करते थीज़े आँ आप लोग मेरी बाता को बात मानते हैं समझते हैं आपको पता है कि मैं कुछिश करता हूं कि जो भी मेरे वीवर्स के उनके लिए कुछ ने कुछ अच्छ अच्छ नौलेज़ दे पहूं। दोस्तों जो भी लोग क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं, मुझे लगता है कि उनको क्रेडिट कार्ड फाल के फिक दिने चाहिए। यह एक दिखनी में बहुत अच्छी सी चीज लगती है, लेकिन जितना भी आपके पास डेडिट कार्ड के अंदर पैसा है, आप वही यूज करो सबसे बैस है, क्रेडिट कार्ड अवाइड करो और अपको रखने हैं तो एक दो रख लो, उधा कि अगर आपके ट्रांजिक्श तो एक दो रख लो, लेकिन अधरवाइड करो ग्रीन रिकार्ड अपनी काम की बात करते हैं, राइट की बात करते हैं मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों को यह बात आइडिया लगे है कि मैं कौन से शहर की बात कर रहा हूँ जन्हें नहीं लगाए शहर वो सर्च करेगी गूगल पर कि कौन सा ऐसा शहर है जहां पर आलिया भड ने चुब उस पिचर के अंदर जो किरदार निवाया है वो और बहुत ही गजब का फिल्म है बहुत ही रॉमेंटिक उसके सौंग्स हैं और जो हमारा शहर है जिसको बहुत अच्छी तरीके से पिचराइस किया गया है तो दोस्तों पूरी कोज़िश मैं भी करूँगा कि मैं भी उस शहर को अच्छी से पिचराइस करूं और उस शहर क बलकि जहां जहां मैं जाओंगा मैं इस बार ड्रोन फकीरा का जो बाज है उसको लेके जाने वाला हूँ और लेकिन मुझे बता है गर्मियों के अंदर एरियल वियो में बहुत कुछ देखने को बहुत अच्छा मिलेगा मुझे नहीं बता है लेकिन जिन भी जगों पर मैं जाने वाला हूँ वो जगए गर्मियों और वहां पर इस तरीकी का जो भी चीज़े है उसी की वज़े से फेमस है तो डेफिनिटली ड्रोन शॉट के अंदर मुझे लगता है कि हम सब लोगों को बहुत मज़ा आने वाला है तो फ्रेंड्स आप सब को ये सबजबर तो आ गया है कि ये जो है कोई व्लॉग उस तरीके का व्लॉग नहीं है ये जस्त एक आपको अपडेट मैंने किया है कि मैं बस एक राइट पर निकल रहा हूँ तो दोस्तों जिन भी लोगों को हिंदुस्तान की गरमी देखनी है और ये रोड्स जो है हमारी कितनी गरम हो चुकी है हाइवेस कितने गरम हो चुके है मतलब इसमें ऐसा लगता है कि लोग अपने AC के अंदर ही रहना पसंद करते है जहां cooler चलता है वह cooler चला के रहते हैं लेकिन अपने घर से बाहर दिन में नहीं निकलना चाहते है लेकिन मेरे इसे फकीर के साथ problem ही होती है कि हम बिना घूमे बिना travel किया रहे नहीं सकते है और काफी दिनों से मैंने travel किया नहीं है तो दोस्तों अब रहे इस बात पकी कि अब मैं निकल रहा हूँ Saturday को बहुत ही अच्छी बहुत ही खुबसूरत राइड होगी मुझे पता है कि इसके अंदर struggle बहुत होगा संगर्ष बहुत ज़्यादा होगा लेकिन जो भी होगा आप और हम मिलके करेंगे मतलब करूँगा मैं और आप सब को दिखाऊंगा और जितनी भी knowledge जितनी भी updates मैं आपको दे सकता हूँ इस मौसम के बारे में और गर्मियों के अंदर जो होता है ना कि गर्मिया मतलब गर्मियों के छुटियां भी दोस्तों इसी रहे लगती है लेकिन मैं जा रहा हूँ गरम जगों पर थोड़ सा टेड़ा गाम है उल्टा गाम है लेकिन मुझे यह सब करने में ही मचा आता है हाँ यह बात पकी है कि इस बार बे जाऊंगा कार में क्योंकि कार में इसने जाऊंगा कि मुझे मतलब यहां से मेरा आजस्तान जा रहा हूँ अकेला फिर कुछ लोग बिर साथ जॉइन करने वाले हैं कौन लोग जॉइन करेंगे उनसे भी मैं आपको आगे इंट्रिडूस करूँगा अगर दोस्तों आपको मेरे व्लोग्स, मेरे कंटेंट, मेरे एफर्ट सही लगते हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं फकीरा राइडर्स अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो कीप राइडिंग विद लाइफ, बी सिंपल, बी नाचुरल और दोस्तों बहुत ही जल्दी मिलेंगे Saturday Morning में अपनी राइड जो है अपनी जो रोड ट्रिप है वो स्टार्ट करने वाला हूँ लॉंग रोड ट्रिप है इस ट्रिप का इस राइड का जो नाम में ने दिया है वो लिखा है समर रोड ट्रिप तो दोस्तों समर रोड ट्रिप के जो वीडियोज है वो most probably Sunday से आना शुरू हो जाएंगे अगर आपको लाइव अप्रेट चाहिए या कहीं पे बीच में आपको ऐसा लगता है कि मैं आपके शहर से गुजरने वाला हूँ और आप मेरे को मिलना चाहते है तो आप मेरे को Instagram पे follow कर सकते है Same idea fakira riders तो Instagram stories के अंदर मैं अपनी जो live posting के वो करता रहूंगा जो भी photos के वो मैं डालता रहूंगा तो उसके थूप भी आप मेरे से मिल सकते है मेरे नमबर आप लोगों के पास में हैं थोड़ी सी breeze walking शुरू कर दीजिए और बस तयार हो जाई है Ladakh Ride के लिए भी Ladakh Ride के लिए मैं 14th June को निकलने वाला हूं मुंबई से उस टाइमें मैं निकलूँगा बाइक से उस टाइम भी गर्मी बारिश का सबका community होता है मज़ा उसमें भी बहुत आता है लेकि हीट होता है उस टाइम पे भी दोस्तों लेकिन अभी जो जाना हो इसमें सिर्फ हीटी हीट होने वाला है बारिश नहीं होने वाला है तो दोस्तों बस इस व्लोग को मैं आप यहीं कितम करता हूं Keep riding with life Be Simple, Be Natural